हेलो एवरिवन वेलकम टो माई राहल देव एडब्ल यूट्व जैनल आज हम बात करेंगे पल्वल डिस्टिक के बारे में देशा है इसकी दक्सेन स्थापना 13 अगस 2008 को संस्थापक राजा बल्दराम नाम खर्ण पल्वा सुर के नाम पर प्राचिन नाम है पल्वा उप नाम सूगर सिटी कोटन सिटी तहसिल पल्वल होडल हथीन उप तहसिल हसनपूर वहीन अक्षेत्रफल 1369 किलोमेटर लिंगान पात 880 जन सिंख्या 10,1708 शाक्षितादर 70.3 परतिसत पल्वल की सीमा हर्याना के तीन जिलों के साथ लगती है फ्रिदावाद गुरुगराम मेवात मेवात का अब नूम बोलते हैं पल्वल जिले का वरण महाभारत काल में मिलता है एग्यात वास के दोरान पांडव जी सथान पर ठहरे थे वह पंच्वटी इसी जिले में है पल्वल में पल्वा सूर रक्षस रहता था जिसका वद बलराम ने किया था ठारस उस्तावन की करांती के सिमें पल्वल का नितरतो गफूर अली वै हरसुख राय ने किया था 10 अप्राइल 1919 को गांदी जी की पहली गिर्वतारी पल्वल रेलवे स्टेशन से हुई थी 30 जुलाई 1919 के बाद दोरा गांदी जी को हिसार से गिर्वतार किया गया होडल प्राइजन से में इस थान का नाम इस थान पर ओड़ जाती की अधिक्ता दी और इसको होडल कहा जाता था वरत्मान में इसको होडल कहा जाता है इस थान पर किसोरी लाल महल का निरमान कासी राम द्वारा अपनी बेटी की सोरी के नाम पर 1750 से 1764 में करवाया था हतिन प्राचिन समय में इस सथान पर हाथी विजण करते थे गांदी आश्रम को 1938 में पल्वल सुभास द्रबोष द्वारा बनाया गया था प्रेटन स्थल डवचिक खेल स्टेडियम सुभास द्रबोष प्रमुक्स्थान द्रोपति घाट आहर वन इस वन का निर्मान भागवत गीता में मिलता है पल्वल सुगर मिल 1984-85 में बनाए गई विशो विदाल्य विशो कर्मा कोसल विकाष विशो विदाल्य दुधोला गाउं में बनाए गया मिटी पीडी फसल गेहूं का पास गन्ना नदी यमुना हाईवे नस्टू नया नाम नस्च्वारिश पल्वल फिरिदाबाद मंडल में आता है पूलिश रेंज रेवारी में आता है दोस्तो विडियो कैसी लगी अगर विडियो अची लगी तो लाइक कॉमेंट और सेर जरूर करें अगर आप सेर करते हैं तो यह है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को फाइदा होगा